नमस्कार, मैं doctor Narendra Kumar drawing and painting से। अभी हम चर्चा कर रहे थे इससे पूर्व <clears throat> BA Part 1st के चित्रकला विषय के बारे में, और टॉपिक चल रहा था कि भारतीय चित्रकला के षडंग, Six Limbs of Indian Paintings. तो इसके बारे में जैसे मैंने बताया गया था, अपना चल रहा था कि एक श्लोक के माध्यम से इसमें बताया गया था, जैसे रूप भेदा प्रमाणानि भाव लावण्य योजनम सादृश्यम वर्णिका भंग इति चित्र षडंकम। तो इसी क्रम में इसके जो छह रूप, छह भेद हैं, छह अंग हैं, <clears throat> जिनमें पहला था रूप भेद और दूसरा था प्रमाणानि और तीसरा हम चर्चा कर रहे थे भाव लावण्य योजनम पर। तो हमारे भावों के बारे में अब तक हमने जैसे बताया था, उसके बाद में जैसे हम चर्चा कर रहे थे, इसमें चल रहे थे कि जैसे चेहरे की आकृति के प्रकार है, हमारे नेत्रों के जो प्रकार हैं, उनसे किस तरह के भाव प्रकट होते हैं, किस तरह से भावों की जानकारी मिलती है। तो जैसे मुर्गी के अंडे का आकार वाला जो चेहरा है, तो वो ज़्यादातर जैसे हमारे भारतीय दर्शन में, इसमें भारतीय चित्रकला में तो इस तरह के प्रयोग चित्र में पूर्ण सात्विक भाव लाने के लिए किए जाते थे। और ये भाव ज़्यादातर हमें <clears throat> ये जो रूप देख रहे हैं बुद्ध की प्रतिमा में ज़्यादा देखने को मिलता है, ज़्यादातर गोल चेहरा मतलब अंडे के आकार वाला। और दूसरा था जैसे पान के पत्ते के आकार वाला, तो ये विशेष स्त्रियों की आकृतियों में बनाया जाता है तथा विशेषकर चंचलता का भाव प्रदर्शित करने के लिए इस तरह के चेहरे बनाए जाते थे। तो उसी क्रम में जैसे आगे चर्चा चल रही थी कि नेत्रों की रचना मतलब हमारे आँखों की रचना, तो आँखों की रचना भी विभिन्न प्रकार के भावों को दिखाने के लिए विभिन्न प्रकार से की जाती है। अलग-अलग भावों के अनुसार अलग-अलग तरह की आँखों को बनाया जाता था। और इनकी रचना के लिए जैसे हमारे प्राचीन ग्रंथों में विभिन्न प्रतीकों अथवा उपमानों को आधार बनाया गया है। और चित्र सूत्र में जैसे बताया कि पांच प्रकार के नेत्रों की रचना का <clears throat> प्रतिपादन किया गया है। तो पहला था जैसे चापाकार यानी कि धनुषाकार, जिसको धनुषाकार कहा जाता है, मतलब धनुष के आकार की नेत्र आंखें। दूसरा मत्स्योदर यानी कि मछली के। तीसरा उत्पल पत्र और चौथा पद्म पत्र और पांचवा शशाकृति। तो पहला जो बताया था चापाकार, तो प्रकृति के सौंदर्य दर्शन अथवा किसी प्रकार से सौंदर्य रस में डूबे हुए नेत्रों का भाव दिखाने के लिए, यानी जो प्रकृति के सौंदर्य है, है ना, और किसी भी सौंदर्य रस में यानी किसी प्रकार के सौंदर्य रस में डूबे हुए नेत्रों का भाव दिखाने के लिए धनुषाकार नेत्रों का चित्रण उचित रहता था या उचित रहता है। इसके अंदर ये बताया गया हमारे प्राचीन ग्रंथों में। <clears throat> और दूसरा है जैसे मत्स्योदर, यानी अर्थात मछली के पेट की आकृति वाले नेत्र, यानी जो मछली है उसके मछली के पेट के जो है उस तरह के जो नेत्र हैं वो अलग अलग भावनाओं को दिखा, जैसे विलासिता जैसे भावों को प्रदर्शित करने में सक्षम होते हैं। और तीसरा जो नेत्र है वो है उत्पल पत्र, अर्थात जो नील कमल है, नील कमल का जो फूल होता है उसकी पंखुड़ी के समान नेत्र। तो ये जो नेत्र होते हैं नील कमल की पंखुड़ी के समान वाला नेत्र, इनको उत्पल पत्र कहा जाता है। ये सात्विक शांति व गंभीरता के भावों को प्रदर्शित करते हैं। इसी प्रकार जैसे चौथा भाव है जो पद्म पत्र, अर्थात कमल पत्र, जो पद्म पत्र है वो है कमल पत्र के समान नेत्र। तो ये नेत्र क्रोध है, भय है और आतंक के जो भावों को प्रदर्शित करते हैं। इस प्रकार के नेत्र, जो पद्म पत्र के जो नेत्र होते हैं, इस तरह के इन भावों को प्रदर्शित वो करते थे या करते हैं। <clears throat> इसी प्रकार जैसे पांचवा जो भाव है वो है शशाकृति, यानी अर्थात हिरण की आकृति वाले नेत्र। शशाकृति अर्थात हिरण की जो हिरण है उसकी आकृति वाले नेत्र। और ये नेत्र, इस तरह के जो नेत्र होते हैं हिरण की आकृति वाले नेत्र, उनमें सरलता, चंचलता, निरपराधिता आदि भावों को प्रदर्शित करने के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं। इसी प्रकार उपयुक्त जो पांच प्रकार के नेत्रों के अतिरिक्त भी जैसे एक खंजनाकृति वाले नेत्र भी बनाए जाते हैं। ये एक तरह से खंजन पक्षी होता है, तो खंजन की, खंजन पक्षी की आकृति वाले नेत्रों का प्रयोग भी प्रचलन में रहा है। और इस प्रकार के नेत्र प्रसन्नता, चंचलता, अस्थिरता आदि भावों को प्रकट करने के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं। अब इसी प्रकार जैसे आगे भी इससे चर्चा कर चुके हैं हम, जैसे प्रत्यक्ष और प्रच्छन्न भावों को हम निश्चित शारीरिक भाव भंगिमाओं के द्वारा भी अभिव्यक्त करते हैं। यानी कि <clears throat> इनमें जो मैं इससे पूरी चर्चा करता हूँ, प्रत्यक्ष और प्रच्छन्न जो भाव हैं, तो वो कुछ जिन भावों को हम प्रत्यक्ष रूप में देख सकते हैं, जो हमें नज़र आ जाते हैं तो प्रत्यक्ष भाव हैं, और प्रच्छन्न भाव जो हमें नज़र नहीं आते, जो अंदर आत्मिक रूप से अंदर उसके रहते हैं, जो प्रकट नहीं हो पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। तो हम इन भावों को भी जो निश्चित शारीरिक भाव भंगिमाओं के द्वारा भी अभिव्यक्त करते हैं। और भाव विशेष में शारीरिक अंगों की निश्चित क्रियाएं होती है। और हमारे जो प्राचीन ग्रंथ है उनमें कुछ भंगिमाएँ बताई गई है, किस तरह से भाव भंगिमाएँ हैं, जिनके अनुसार आकृतियाँ सम भंग, अभंग, त्रिभंग और अतिभंग होती है। यानी कि जो हमारी आकृति है, जो भी फेस या फिगर जो बनाते हैं उसके भाव कैसे हैं, उसकी आकृति की साइज़ क्या है, उसकी स्थिति क्या है। तो जैसे सबसे पहले समभंग, <clears throat> तो इस समभंग वाली आकृति में कोई भंग नहीं होता, यानी कि कोई भाव नहीं होता, यानी कि ये अर्थात आकृति सीधी खड़ी या अथवा बैठी हुई तथा बिना किसी और भी, मतलब किसी तरह के कहीं और झुकाव नहीं होता उसके अंदर, कहीं कोई उसके अंदर मूवमेंट नहीं होता। यह भंगिमा हमें मुख्यतः जैन तीर्थकरों की मूर्तियों तथा भगवान बुद्ध की मूर्तियों में देखने को मिलती है, जो एकदम सीधी सपाट मूर्ति बैठी हुई एक अवस्था के अंदर बैठी हुई है। अब दूसरी ये जो प्रकार है वो है अभंग। तो इस अभंग, इस आकृति में किंचित भंग होता है, अर्थात मतलब जो हमारे शरीर का कोई भी भाग दाईं तरफ या बाईं ओर झुका रहता है। तो यह जो भंगिमा वाली आकृतियाँ हमें ज़्यादातर हमारी जो भारतीय चित्रकला है उसमें अजंता की जो चित्रण है उसकी जो नारी आकृतियों में विशेष रूप से देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ की जो अजंता की नारी आकृतियाँ वो उनका झुकाव किसी न किसी रूप में किसी न किसी तरह पे हो रहा है। तो ये विशेष रूप से देखने को मिलता है अजंता की नारी चित्र में। <clears throat> इसी प्रकार तीसरा है जैसे त्रिभंग। तो इस भंगिमा में शरीर में तीन भंग दिखाए जाते हैं, यानी कि तीन भाव, जिसमें नीचे का हिस्सा अर्थात नितंब से पैरों तक या पैरों तक दाईं या बाईं ओर, और गले से नितंब तक बाईं या दाईं ओर, तथा सिर दाएं या बाएं ओर। इस प्रकार ये तीनों भाग एक दूसरे की प्रतिकूल दिशाओं में झुके होते हैं। और ये भंग, ये ये जो भाव भंगिमा हमें विशेष रूप से कृष्ण के प्रतिमा में या चित्रों में देखने को मिलती है, या देवी का चित्र तो सिर दाईं ओर तथा देवता का चित्र है तो सिर बाईं ओर झुका होता है। और यदि देवी देवता का चित्र संयुक्त रूप से बनाया जाए तो उन दोनों के सिर एक दूसरे की ओर झुका दिए जाने चाहिए। और इस तरह के जो भाव भंगिमा है वो हमें राधा और कृष्ण की मूर्तियों में इसी भाव भंगिमा के दर्शन होते हैं, यानी त्रिभंग जो है तो वो पूरी बॉडी के अंदर किस तरह पर उनका झुकाव है, किस किस पोर्शन में, तो पूरे बदन में जो झुकाव है, तो ये त्रिभंग जो है राधा कृष्ण की मूर्तियों में दर्शन अधिक होते हैं। और चौथा भाव है जैसे अतिभंग। <clears throat> तो अतिभंग यह त्रिभंग का ही अतिरंजित रूप है और उसी में अत्यधिक झुकाव अथवा कभी-कभी आकृतियों के अंगों जैसे हाथ पैरों को आगे पीछे कर देने से भी भंगिमा में भाव की अतिरंजनता अतिरंजना प्रस्तुत की जा सकती है। जैसे तांडव नृत्य से संबंधित नटराज की मूर्तियों अथवा दुर्गा की आकृतियों में इस प्रकार की भाव भंगिमा देखने को मिलती है। तो ये है जैसे चौथा अतिभंग, यानी कि यह त्रिभंग जो उससे पूर्व त्रिभंग था उसी का ही अतिरंजित मतलब एक उसका आगे का रूप है और उसी में अत्यधिक झुकाव तो और कभी-कभी आकृतियों के अंगों जैसे हाथ पैरों को आगे पीछे कर देने से भी भंगिमा में भाव अतिरंजना प्रस्तुत की जा सकती है। जैसे शिव की जो तांडव नृत्य वाली संबंधित मूर्ति है नटराज की, तो उसमें शिव की जो मूर्ति आकृति हैं वो अलग नजर आती है। और ऐसे ही जैसे दुर्गा की आकृति में भी इसी तरह के भाव भंगिमा देखने को मिलती है। तो इस प्रकार भारतीय चित्रकला में भाव लावण्य अथवा भाव एक विशिष्ट स्थान रखता है और एक कुशल चित्रकार वही है जो विभिन्न शारीरिक व मानसिक भावों को कुशलतापूर्वक किसी चित्र में अंकित कर सकता है। तो इसी प्रकार जैसे इसमें साथ में जो लावण्य योजना, अब ये जैसे भाव थे तो हमारे भाव किस तरह से हमारे प्रकट होते हैं आंखों के द्वारा, हमारी भंगिमाओं के द्वारा, भाव जो भंगिमा है। तो प्राचीन जो ग्रंथ हमारे चित्र सूत्र में क्या-क्या इसके बारे में बताया गया है कि जैसे किस तरह के हमारे फेस हैं, तो फेस जैसे दो तरह के फेस बताया, गोलाकार फेस है, है ना, पुरुष का, और उसी प्रकार जैसे स्त्रियों का जैसे पान के आकार की आकृतियों वाला फेस है, तो उनके क्या भाव प्रकट होते हैं। और उसी प्रकार जैसे नेत्रों के बारे में बताया गया है, तो पांच प्रकार के जो नेत्र हैं तो उनके अलग-अलग क्या उनके भाव है। <clears throat> जैसे धनुषाकार के अलग भाव रहे हैं, तो मत्स्योदर है तो उसके अलग भाव रहे हैं। और उत्पल पत्र यानी कि जो नील कमल था, नील कमल के समान जो नेत्र हैं उनके अलग भाव रहे होते हैं, सात्विक, शांति। और उसी तरह से पद्म पत्र यानी कि जो कमल है, कमल पत्र के समान जो नेत्र हैं, क्रोध है, भय है, आतंक, उनके अलग रहे हैं। शशाकृति के अलग रहे हैं। फिर साथ में जैसे जो हमारी जो प्राचीन जो चित्रकला रही है या प्राचीन मूर्तिकला रही है, तो उनके अंदर जो भाव भंगिमाएँ किस तरह से उनके भावों को प्रकट रही है। तो इनमें जैसे तीन तरह के बताए गए बताए थे, जैसे समभंग, अभंग और त्रिभंग, और चौथा था अतिभंग। तो इनमें हर एक के अंदर मान लो समभंग, जिसके अंदर किसी तरह का कोई मूवमेंट नहीं हो, सीधी बैठी हुई एक समान आकृतियाँ। और अभंग के अंदर जैसे अंदर एक साइड के अंदर झुकी हुई आकृतियाँ हैं, जैसे मान लो जो अजंता, इसका सबसे उदाहरण अच्छा उदाहरण है अजंता की नारी आकृतियाँ। तीसरा जैसे बताया त्रिभंग, तो त्रिभंग के अंदर भी जैसे शरीर के अंदर जो हमारे जो पूरी बॉडी है उस बॉडी से मान लो नीचे के नितंब से पैरों तक के जैसे किस तरह के मान लो दाईं ओर झुके हुए हैं, या ऊपर से जैसे मान लो गले से नितंब तक दाईं या बाईं ओर सिर या दाईं या बाईं ओर, इसी प्रकार से तीनों भाग जो हमारे शरीर के तीन भाग हैं उन एक दूसरे की प्रतिकूल दिशाओं में झुके होते हैं। और ये भाव भंगिमा में विशेष रूप से कृष्ण की जो प्रतिमा है तो उसमें या प्रतिमा में या चित्रों में देखने को मिलती है। उसी प्रकार जैसे मान लो देवता <clears throat> सिर, जैसे मान लो कोई देवी का चित्र है तो सिर दाईं ओर और देवता का चित्र है तो सिर बाईं ओर झुका होता है। और यदि देवी देवता का चित्र संयुक्त रूप से बनाया जाए तो उन दोनों के सिर एक दूसरे को ओर झुका दिए जाने चाहिए। जो ये हमें दिखते हैं राधा और कृष्ण की मूर्तियों में या चित्रों में इस तरह के दिखाए जाते थे। तो ये भावभंग। इसी प्रकार जो चौथा है अतिभंग, तो ये त्रिभंग का ही अति रूप रहा। और इसमें जैसे मुख्य रूप से जैसे कोई नृत्य से संबंधित है, विशेष क्रोध से संबंधित है या युद्ध से संबंधित, जैसे मान लो नटराज की मूर्ति है नृत्य से संबंधित है, तो दुर्गा की मूर्ति है, तो इस तरह के जो भाव भंगिमाएँ हमें ये अति भंग जो अतिरिक्त एक्स्ट्रा उसमें किया जाता है वो अतिभंग भाव दिखाए उसमें गए हैं। अब इसी के साथ इसी का जो पार्ट है वो लावण्य योजना, यानी कि भाव लावण्य योजना। तो भाव तो हमें आ गए, लेकिन अब लावण्य योजना, लावण्य क्या है इसके अंदर, भावों के साथ लावण्य का क्या महत्व, ये हम इससे आगे वाले में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।